नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS. यूपी की सियासत में इन दिनों आगामी नगर निकाय चुनाव के चलते सियासी माहौल देखने को मिल रहा है, जहां एक तरफ मैनपुरी, रामपुर और खतौली, इन तीनों ही सीटों पर उपचुनाव हुए, लेकिन अब नगर निकाय चुनाव के लिए सभी पार्टियां कमर कस चुकी हैं और ऐसे में देखा जाए तो हर किसी को चौंका दिया बहुजन समाज पार्टी ने। जी हाँ, बसपा सुप्रीमो मायावती ने अब यहाँ पर नगर निकाय चुनाव के लिए पूरी तरीके से तैयारियां करना शुरू कर दिया है और टिकट बांटना भी वह शुरू कर चुकी हैं। लेकिन दूसरी ही तरफ देखा जाए तो यहाँ पर तमाम ऐसे दल हैं जो अपनी पार्टी की जीत पर यहाँ पर अपनी बात खुलकर रखते हुए नजर आते हैं। इन्हीं में से एक है अपना दल कमेरावादी से और सपा सहयोगी सिराथू सीट से विधायक pallavi patel. जी हाँ, सपा के समर्थन में हमेशा ही पल्लवी अपनी बात रखती हुई नजर आती हैं, तो वहीं अब pallavi patel ने खुलकर बातचीत की है कांग्रेस पार्टी पर। आपको बता दें कि यूपी में तीन जनवरी के दिन कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष rahul gandhi की Bharat Jodo Yatra प्रवेश करने वाली है और इस Bharat Jodo Yatra के लिए निमंत्रण भेज दिया गया है तमाम दलों को, समाजवादी पार्टी, बहुजन समाज पार्टी और साथ ही साथ यहां पर सुभाषपा के साथ बीजेपी दल को भी भेज दिया गया है। लेकिन अब इस Bharat Jodo Yatra में कोई यहां पर शामिल होगा या नहीं, ये तो तीन जनवरी को ही पता चलेगा। चार दिनों तक यूपी में ये यात्रा चलती हुई नजर आएगी और इस यात्रा का हिस्सा महासचिव priyanka gandhi वाड्रा भी बनती हुई नजर आएंगी। और ऐसे में देखा जाए तो pallavi patel ने एक बड़ा ऐलान कर दिया है। उन्होंने साफ तौर पर यहां पर कह दिया है कि वह akhilesh yadav और rahul gandhi को साथ देखना चाहती हैं। अब यहाँ पर सवाल यही खड़ा होता है, क्या pallavi patel इसमें कामयाब हो पाएंगी? सबसे पहले आपको उस स्टेटमेंट के बारे में बताते हैं जो pallavi patel ने कहा। pallavi patel ने यहाँ पर rahul gandhi और akhilesh yadav को साथ लाने पर कहा कि मैं पूरा प्रयास करूंगी कि मेरे दोनों बड़े भाई एक बार फिर से साथ हो जाएं। मैं priyanka gandhi से भी इस पर बात करूंगी और मैं इस बात से प्रभावित हूं कि जब कांग्रेस ऐसे हालात में थी तब rahul gandhi ने पूरे भारत, भारत की यात्रा करके अपने आप को लोगों से कनेक्ट किया और ये काफ़ी ज़्यादा प्रशंसा के योग्य है। वहीं यहाँ पर उन्होंने कहा कि उनकी पार्टी तो जुड़ गई, लोगों के बीच में कांग्रेस को लेकर एक उदासीनता थी और इसकी बजाय लोग कांग्रेस से अब बहुत ज़्यादा आशा रख रहे हैं। उनके सड़कों पर चलने से बहुत कनेक्टिविटी महसूस हो रही है और कांग्रेस को इसका फायदा साल दो हज़ार चौबीस में मिलेगा। दो हज़ार चौबीस में लोकसभा चुनाव होने वाले हैं और इन्हीं चुनाव को लेकर सियासत तेज हो चुकी है। ऐसे में यहाँ पर सबसे बड़ा यही सवाल खड़ा होता है, क्या पल्लवी यहाँ पर सपा और कांग्रेस का गठबंधन करा पाएंगी? क्योंकि akhilesh yadav ने यही कहा था कि Bharat Jodo Yatra के साथ हमारी भावनाएं हैं और कृपया करके ये झूठ ना फैलाएं, इस तरीके की यहाँ पर बातें ना बनाएं। फिलहाल हम यहाँ पर राय लेना चाहेंगे हमारे सहयोगी अबरार से कि आखिरकार उनका क्या कुछ कहना है। तो अबरार, आपसे यहाँ पर सबसे बड़ा सवाल यही रहेगा, क्या pallavi patel यहाँ पर सपा और कांग्रेस का गठबंधन करा पाएंगे? साल दो हज़ार में गठबंधन था, टूट गया, फिर बसपा का सपा के साथ हुआ, फिर सुभाषपा का भी हुआ, लेकिन सारे गठबंधन टूटते हुए नजर आए। तो क्या यहाँ पर rahul gandhi की तरफ से जो पहल है और इस पहल को आगे बढ़ा पाने में कामयाब होंगी pallavi patel?
देखिए, दरअसल इस समय कहीं ना कहीं मैनपुरी सीट पर जीतने के बाद जो तमाम छोटे दलों की ख़ास तौर से बात की जाए, जो कहीं ना कहीं अब अपनी जो सियासत में जगह तलाश रहा है, और हो सकता है कि नगर निकाय चुनाव से पहले akhilesh yadav कई ऐसे छोटे दलों को जोड़ सकते हैं, उसमें pallavi patel का भी सहयोग मिल सकता है, क्योंकि pallavi patel और समाजवादी पार्टी की अगर बात की जाए दोनों के गठबंधन भी रहे तो जाहिर सी बात है कि एक बेहतर तालमेल है। तो ऐसे में सुभाषपा की अगर बात की जाए तो सुभाषपा के जो अध्यक्ष हैं ओपी राजभर, वो कहीं ना कहीं akhilesh yadav के खिलाफ ज़रूर नजर आते हैं, लेकिन ऐसे समय में ख़ासतौर से जब चुनाव नज़दीक होते हैं वो फिर से एक बार समाजवादी पार्टी की तरफ आते नजर आते हैं। तो एक बार आप कह सकते हैं कि नगर निकाय चुनाव से पहले हो सकता है कि ये तमाम जो छोटे-छोटे दल हैं जिनका कहीं ना कहीं अपने अपने क्षेत्र में काफ़ी ज़्यादा जो है राजनीतिक तौर पर देखा जाए तो अस्तित्व नजर आता है, और akhilesh yadav को इन्हीं तमाम छोटे दलों को जोड़कर बीजेपी के खिलाफ लड़ना होगा, तभी सत्ता में वापसी सुनिश्चित हो पाएगी।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो देखा जाए तो यहाँ पर कहीं ना कहीं अब सवाल यही खड़ा होता है कि यूपी में जो नए समीकरण बनते हुए दिखाई दे रहे हैं, क्या कांग्रेस का गठबंधन यहाँ पर सपा के साथ नजर आएगा या फिर बसपा के साथ? लेकिन बसपा की तरफ से यहाँ पर स्टेटमेंट भी आ चुके हैं, क्योंकि देखा जाए तो यहाँ पर साफ तौर पर यही कहा गया है कि कोई आमंत्रण पत्र नहीं भेजा गया है। फिलहाल देखा जाए तो वक्त के साथ साथ ही पता चलेगा कि यूपी की सियासत में क्या नए समीकरण बनते हुए नजर आएंगे। क्या यहाँ पर पीएम नरेंद्र मोदी, गृह मंत्री अमित शाह और राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा के जो रणनीतियां हैं उनको यहां पर फेल करने में कामयाब होंगे rahul gandhi, pallavi patel और akhilesh yadav के साथ साथ मायावती। इस पर आपकी क्या कुछ राय है ये आप बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में। फिलहाल के लिए हम चलते हैं, बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए next9news।